So figure shows A B C D E F as a regular hexagon. तो मैं hexagon बना देता हूं। ये काफी जबरदस्त क्वेश्चन है। ये फिगर में hexagon दिया हुआ था, मैं उसको बनाना भूल गया। As a regular hexagon what is the value of A bar, A B bar plus A C bar plus A D bar plus A E bar plus A F bar. Diagram कुछ इस फॉर्म में है। क्या ये छह साइड वाली, छह साइड है इसको, इसको नाम दिया जाता है hexagon. उसमें सेंटर का नाम ओ है। मैं इसको नामकरण कर देता हूं ए बी सी डी ई और एफ। हाँ जी, ये बन गया रेगुलर hexagon. ये आपकी नीट गाइड का क्वेश्चन है, सॉरी एररलेस का क्वेश्चन है। सो रेगुलर hexagon बन गया। उसने क्या पूछा है, A B bar plus A C bar plus A D bar plus A E bar plus A F bar. तो जो कमजोर दिल वाले हैं ना, वो संभल के बैठे, थोड़ा डर लगेगा आपको इस क्वेश्चन में। अच्छा एक बात बताइए, एक वेक्टर मैं बना रहा हूं ए से बी तक, अगर मैं इसको लिखता हूं ए बी बार, तो इसमें स्टार्टिंग पॉइंट कौन है? A, A starting point, B end point, ये बन गया ए बी बार। और अगर मैं एक वेक्टर बनाना चाहता हूं बी ए बार, तो इसका स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा है? बी ए, बी से ए की तरफ, मतलब वेक्टर ऐसे बनेगा। क्या मैं कह सकता हूं कि वेक्टर ए बी बार का मैग्नीट्यूड और वेक्टर बी ए बार का मैग्नीट्यूड सेम है? सेम है, और उनका डायरेक्शन ऑपोजिट है। मतलब क्या मैं कह सकता हूं कि ये दोनों एंटी पैरेलल तो है ही, मैग्नीट्यूड भी सेम है, मतलब ये दोनों ऑपोजिट वेक्टर है। यानी क्या मैं लिख सकता हूं A B bar is equal to minus times of B A bar. ये माइनस क्या इंडिकेट कर रहा है? ऑपोजिट डायरेक्शन। ये स्टेप समझ आई? ए बी बार को अगर आपको बी ए बार लिखना है तो निगेटिव साइन के साथ लिखना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन के अंदर हमको इंफॉर्मेशन दिया है इन सबका एडिशन, और आपके सारे आंसर्स इस फॉर्म में दिए हैं कि आपको ए ओ वेक्टर दिया हुआ है, ए ओ वेक्टर, ए ओ वेक्टर। अच्छा ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट ओ है, मतलब ये वेक्टर ऑप्शन में हर ऑप्शन के अंदर है। तो हम एक काम करेंगे, ये सारी वैल्यूज को कन्वर्ट करेंगे ए ओ के फॉर्म में। खूब ध्यान देना, हाँ, सारी वैल्यूज को हमको कन्वर्ट करना है ए ओ के फॉर्म में। मुझे शायद जगह कम पड़ेगी, फिर भी चलो ट्राई कर लेते हैं। सो, मैं इस इक्वेशन को यहाँ कंटिन्यू करता हूँ। A B bar, A B bar को जरा ध्यान से देखिए, ये ए बी बार यहां से यहां तक है, क्या इसके अंदर ए ओ आ रहा है? नहीं आ रहा, लेकिन हमको कुछ भी करके ए ओ उसके अंदर लाना ही है। तो कंसीडर करो A B bar as a resultant vector, consider करो A B bar resultant vector है। तो मुझे बताओ ए बी बार किसका रिजल्टेंट होगा? रिजल्टेंट है, मतलब ये रिजल्टेंट का स्टार्टिंग पॉइंट, मतलब ये starting point of first vector है और ये end point of last vector है। तो कौन से वेक्टर को ऐड करने के बाद ए बी बार मिल सकता है? तो हम लिख सकते हैं ए बी बार उस वक्त मिलेगा जब मैं जाऊंगा कहां से कहां तक, ए से ओ तक, और उसके बाद ओ से बी तक। बस अगर मैं ए से ओ तक चला गया, उसके बाद ओ से बी तक आ गया, तो क्या क्या मुझे मिल जाएगा ए बी बार? यानी ए बी बार को क्या लिखा जा सकता है? क्या A O bar plus O B bar, क्या ऐसा लिखा जा सकता है? ये सब समझे? हमारा मकसद क्या है? हम चाहते हैं कि इन सारी वैल्यूज को ए ओ के फॉर्म में लिखा जाए। क्यों बाबा, मेरी रिश्तेदारी है उससे, क्यों? ऑप्शन में है तो हमारा ऑप्शन हमारा सबसे बड़ा सपोर्टर है अल्लाह के बाद, है ना? नहीं तो A for Allah B for बिस्मिल्लाह तो है ही ना, करते रहने का ठीक। तो आ, हमारा क्या हो गया, ए बी बार हो गया, ठीक है। सो क्या ए बी बार की जगह पर मैं A O bar plus O B bar लिख सकता हूं? ठीक है। उसके बाद आता है ए सी बार। ए सी बार के अंदर ए ओ बार तो है ही नहीं, लेकिन हमको जबरदस्ती चीजों को घुसाना भी आता है, ठीक है। तो हम अब ध्यान देते हैं ए सी बार, ए सी बार कहां है बाबा? ये ए और ये सी, ये बन गया हमारा ए सी बार। अब ए सी बार को बनाना है रिजल्टेंट, ऐसा कि दो वेक्टर जिनको आप ऐड कर रहे हो उसमें से एक ए ओ बार होना चाहिए। अब मुझे बताओ ए ओ बार में क्या ऐड करना पड़ेगा कि हमको ए सी बार मिल जाए? यहां ए से गए, ए से गए ओ तक और ओ से गए सी तक, तो क्या मुझे ए सी बार मिल गया? तो क्या मैं ए सी बार की जगह पर बताइए क्या लिखूं? A O bar plus O C bar. ये सबको समझा अच्छे से? अब आगे बढ़ते हैं, तीसरा है एडी बार। एडी बार के ऊपर थोड़ा ध्यान दीजिए, ये है हमारा एडी बार। एडी बार को ऐसे लिखना है कि उसमें ओ ए बार आना चाहिए। अब सिंपल है, एडी बार को अगर आपको लिखना है तो आप क्या लिखेंगे, ए से जाओ ओ तक और ओ से जाओ डी तक, मतलब क्या लिखा जाएगा, A O bar plus O D bar. काम हो गया। आगे बढ़िए, ए ई बार के बारे में सोचिए, ये है हमारा ए ई बार, इसको ऐसे लिखना है कि उसके अंदर ए ओ आना चाहिए। तो आप ए से जाएंगे ओ तक और ओ से जाएंगे ई तक, मतलब क्या लिखा जा सकता है, A O bar plus O E bar. क्या बात। आगे बढ़ते हैं, अब बचा ए एफ बार, ये है हमारा ए एफ बार। इसको ऐसे लिखना है कि ए ओ उसके अंदर आना चाहिए। क्या लिखेंगे, ए से जाएंगे ओ तक, ओ से जाएंगे एफ तक, तो क्या लिखा जाएगा, A O bar plus O F bar. क्या बात, बहुत सही, जबरदस्त। अच्छा कितने ए ओ, एक दो तीन चार पांच, तो क्या मैं यहां फाइव ए ओ बार लिख लूं? ये सारे चले गए। ओ बी बार को मैं एज इट इज रखता हूं और ओ सी बार को मैं एज इट इज रखता हूं। अब ध्यान दीजिए ओ डी को, ये क्या है ओ डी, अगर ये रेगुलर hexagon है तो क्या ये वाली साइड और ये वाली साइड बराबर बराबर होंगी? बराबर, मतलब ओ डी का लेंथ ए ओ के लेंथ के बराबर है, और डायरेक्शन कैसा है, ऊपर की तरफ, और ए ओ का डायरेक्शन भी ऐसा ही है, तो क्या ये दोनों वेक्टर बराबर बराबर होंगे? क्या ये दोनों वेक्टर बराबर बराबर होंगे? मतलब मैं इस ओडी बार को निकाल कर क्या लिख सकता हूं, ए ओ बार लिख सकता हूं।
समझ आया? आगे बढ़ते हैं। ओडी बार चला गया, O E bar, O E bar, O E bar, off, ये है हमारा ओ ई बार। ओ ई बार को अगर मैं नीचे की तरफ लेकर आ जाऊं, मैग्नीट्यूड सेम डायरेक्शन ऑपोजिट, तो क्या ओ ई बार को मैं निगेटिव ऑफ ओ बी बार लिख सकता हूं? ये क्या है हमारा ओ ई बार। अगर मैं माइनस ओ ई बार लिखूं तो आप क्या करेंगे, डायरेक्शन रिवर्स कर लेंगे, तो क्या ये ओ बी बार मिल जाएगा? बराबर है। तो क्या मैं यहां पर ओ ई बार की जगह पर क्या माइनस ऑफ ओ बी बार लिख सकता हूं? अब जरा बताइए ओ एफ बार की जगह क्या लिखूं? माइनस ऑफ ओ सी बार, सही? ये है हमारा ओ एफ बार, ये बराबर होगा माइनस ऑफ ओ सी बार के। अच्छा, ये O C bar minus O C bar zero, O B bar minus O B bar zero, five O A bar plus O A bar, so option number option D correct होगा। क्या ये समझा? कितना अच्छा खेले ना अपन। ये एक अच्छा क्वेश्चन था, काफी अच्छा क्वेश्चन था। क्या यहां तक किसी को कोई डाउट है? मैं सोच रहा हूं हमारे लेक्चर का टाइम एक घंटे से बढ़ाकर डेढ़ घंटा किया जाए।